1948 लंडन ओलम्पिक्स वेमले स्टेडियम उस वक्त की वर्ल्ड की बेस्ट टीम प्रिटेन जिसके कई देश घुलाम थे दूसरी और भारत पूरी तरीके से बिखरा हुआ गरीबी की मार जेल रहा पूरी तरीके से तूटा हुआ जिसके खिलाडियों के पास जूते तक खरीदने के पैसे नहीं इतिहास में पहली बार हुआ जब आजाद भारत ने ब्रिटेन की सरजमी पर उसी को हराया और तिरंगा पहली बार ब्रिटेन में फैराया गया सभी राष्टेगान जनगर्मन पर खड़े हुए ऐसे ही हौकी इस देश की शान नहीं बनी सोची क्या नजारा रहा होगा अभी अभी देश का बटवारा हुआ है लाखों लोग मारे गए घर के पडोस में ही लोग एक दूसरे को काट रहे हैं जहां हौकी की प्रक्टिस की जा रही है पता नहीं कब लोग हमला कर दें और वो सभी जान से मार दिये जाए अभी तो प्लेयर्स के लिए सारी चीजें दी जाती हैं उस वक्त फ्लियर्स को पहनने के लिए ठीक जूते भी नहीं दिये जा रहे थे कोई-कोई नंगे पैर खेल रहा था और अभी-अभी वर्ल्ड वार खतम हुआ है जिसमें लगवक कहीं न कहीं सभी देश एक दूसरे से लड़े हैं पता नहीं कब दोबारा लड़ाई शुरू हो जाएं और इस बीच इंडियन होकी टीम को हर देश में जाना पड़ा था खेलने के लिए ऐसा नहीं लगता वो खेलने के लिए नहीं युद्ध के लिए जा रहे हो दूसरे बिश युद्ध और इंडिया पाकिस्तान के बटवारे के बीच भारते खिलाडियों ने खेल की लड़ाई लड़ी उस वक्त के बड़े से बड़े देश को हराया सुरुआत में आस्ट्रिया को 8-0 से हराया अर्जन्टीना को 9-1 से पीछे चोड़ा कौडर फाइनल में स्पेन को धूल चटाई सैमी फाइनल में हॉलेंड को बुई तरीके से पीछे चोड़ा और फाइनल में दुनिया के राजा ब्रिटेन को 4 गोलों से हराया भारत की इंडियन होकी टीम पहली ऐसी टीम बनी जिसने पूरे वर्ल्ड के लगबख सभी देशों के साथ होकी खेला 1998 से 1956 के बीच लगातार 6 गोल्ड मेंडल जीती 24 बड़े खेलों में हिस्सा लिया 24 के 24 जीती होकी फेडरेशन की पहली नॉन यूरोपियन मेंबर बनी गरीवी की मार वर्ल्ड वार का खौफ पटवारे के बीच आजाद भारत न जीता अपना पहला गोल्ड अभी तक इंडिया चुप था अब हम लोग बोलेगा और दुनिया सुनेगा कर दो करना हरा हर आद